स्टार प्लस के सबसे पॉपलर शो जणक में आने वाला है बहुत बड़ा ट्विस्ट क्योंकि अब जो जणक है वो उठाने वाली है एनी के खिलाफ बहुत बड़ा कदम जी हाँ वो अब कोट जा पहुंचेगी कोट में केस लड़ने के लिए तयार है क्योंकि एनी किसी भी हाल में ये मानने को तयार नहीं है कि जणक के पेट में है उसका ही बच्चा और अब ये साबित करने के लिए जो जणक है वो अब हर वो कोशिश करती नजर आएगी जिसकी वज़े से उसके बच्चे को उसके बाप का नाम मिल सके तो वही दूसरी तरफ अनिरुद जो है वो जणक पर भढ़के ही जा रहा है आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि एनी और जणक का होगा जूलरी शॉप में आमना सामना जहां पर एनी मौका पाते ही जणक से कई तीखे सवाल करता नजर आएगा उस पर इलजाम लगाता नजर आएगा उ जो कुछ हो रहा है गलत वो उसकी वज़े से हो रहा है इतना ही नहीं एनी साफ तोर पर जणक को कहने वाला है कि तुम मेरी जिंदगी को बरबाद कर रही हो मुझे बदनाम करने की तुमारी जो कोशिशे हैं वो बिलकुल भी मैं सहन नहीं करूंगा तुम जानकर ऐसा कर र पता होता उस रात के बारे में लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है और ये जो तमाम दावे हैं जो की एनी कर रहा है जनक के सामने ये देखकर पूरी तरीके से तूटती बिखरती नजर आएगी जनक लेकिन जनक इस बार ये तैकर चुकी है अपने मन में कि वो हार नहीं माने और वो इस लडाई को अब कानूनी तोर पर लड़ेगी ताकि इस बच्चे को उसके असली बाप का सहारा मिल सके पर एक बार फिर से एनी उठाएगा जनक पर सवाल और जनक पर उचा लेगा की चड़ और कहेगा कि तुम मुझे जूटे उसमें फसाने की कोशिश कर रही हो तुम्हें अच्छे से पता है कि ये बच्चा आदित्ते का है और आदित्ते इस बच्चे का बाप बनने से इंकार कर रहा है तो तुम अपना पाप मुझ पर डालने की कोशिशे कर रही हो ये तमाम चीजे आपको देखने को मिलेगी एनी और जनक के बीच में लेकिन दोनो में इसे कोई भी एक दूसरे को समझने के लिए तयार नहीं है वही एनी बार बार जनक को गलत साबित करने की कोशिशे कर रहा है हाला कि कही ना कही एनी बार बार जो जनक है उसकी आखों में देख रहा है उसकी फीलिंग्स को समझना चाहता है लेकिन बाप जो दिन तमाम चीजों के वो सच पर विश्वास नहीं करता जिसके बाद बॉकला उठी है जहनक और आप उठाएगी बड़ा कदम इसे बीच मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि अब जो एनी के तीके इल्जाम है जो कि उसने लगाए है जहनक पर उसका करारा जवाब देने के लिए जहनक भी पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है कैसा लगा आपको वीडियो क्या है आपकी राए जरूर बताएए इस वीडियो में इतना ही